नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका Success Classes में। चलिए आज हम लोग अपना जो विजन का टेस्ट सीरीज लगाए थे, ये पहला टेस्ट है पॉलिटी का। तो हमने दो पार्ट कवर कर लिए, ये तीसरा पार्ट हम लोग शुरू करते हैं फटाफट से, ठीक है। अभी तक हम लोग हम लोगों ने जो कि पचास एम सी क्यू कर लिए थे, अब बचा का बचा हुआ एम सी क्यू आगे देखते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए फटाफट से करते हैं। ये हमारा फिफ्टी वन क्वेश्चन है। संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से कौन से भारतीय राज्य के पंथ निरपेक्ष चरित्र को प्रदर्शित करता है, ठीक है। हाँ, आपको यहाँ पर चार ऑप्शन, चार स्टेटमेंट दिए गए। पहला है उद्देशिका, दूसरा है राज्य की नीति निर्देशक के तत्व, थर्ड है मूल कर्तव्य, चौथा है मूल अधिकार। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, ठीक है। ये ध्यान रखिए सही उत्तर पूछे। ऑप्शन आपके पास है ए केवल एक दो चार, बी केवल दो तीन चार, सी केवल एक और तीन, डी एक दो तीन चार। देखिए यहाँ पे पूछा कि क्या इसमें से प्रियम्बल, डी पी एस पी और फंडामेंटल राइट और फंडामेंटल ड्यूटी जो भी है, इनमें क्या हमको कहीं भी जो कि ऐसा पता चलता है कि जो हमारा राज्य भारत है वो एक पंथ निरपेक्ष चरित्र रखता है, ठीक है। ये आपसे क्वेश्चन पूछे हैं। तो पहले हम प्रियम्बल की बात करते हैं। तो प्रियम्बल में आप देखोगे तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत ही पंथ निरपेक्ष जो ये वर्ड है ना, इसी को ऐड किया गया था। तो यहाँ पे तो साफ साफ पता चला कि हाँ, यहाँ पे तो पंथ निरपेक्ष की बात दिख रही है कि हमारे राज्य का स्वरूप पंथ निरपेक्ष है। दूसरा अगर आप देखोगे मूल रूप से, ये तो मान लो अमेंडमेंट के बाद हुआ था, मूल रूप से देखोगे तो प्रियम्बल में, में ही एक लाइन है यहाँ पे लिखा गया है सभी नागरिकों को विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रदान करता है। इसका मतलब ये भी दिखाता है कि यहाँ पर भी जो कि पंथ निरपेक्ष चरित्र को प्रदर्शित कर रहा है प्रियम्बल हमारा, ठीक है। तो यानी एक तो होगा। अब देखो एक वाला हमारा सही है, तो देखो जिस ऑप्शन में एक नहीं उसको काट दो, बी वाला हमारा ऑप्शन कट जाएगा, ठीक है। और कोई कटेगा नहीं, अभी नहीं कटेगा। आगे देखते हैं, जो हमारा ये आपका प्रियम्बल तो हो गया, बी ऑप्शन कट गया। राज्य के नीति निर्देशक तत्व की बात करें तो अगर आप डी पी एस पी में देखोगे ना तो आर्टिकल जो हमारा फोर्टी फोर है, आर्टिकल फोर्टी फोर, ये इसमें एक समान सिविल संहिता लागू करने की बात की गई है कि राज्य एक समान सिविल संहिता लागू करे। एक समान सिविल संहिता का मतलब क्या है, जैसे विभिन्न धर्मों के जो अपने विभिन्न धर्मों के अपने अपने जो लॉ हैं दीवानी मामलों में, उनको इम्प्लीमेंट न करके सभी धर्मों के लिए एक ही लॉ हो, इसकी बात करता है। तो इसका मतलब ये भी एक तरह से जो कि आप देखोगे कि राज्य के पंथ निरपेक्ष चरित्र को ही प्रदर्शित कर रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा दूसरा स्टेटमेंट है वो भी सही हो जाएगा। तो अब देखो दो यहाँ पर इसको कर दो, सी वाला हमारा ऑप्शन कट जाएगा, बचा ए और डी, ठीक है। तो अगर हम अच्छा ये देखो ए और डी में फोर दोनों में कॉमन है, मतलब मूल अधिकार तो हमारा सही है। मूल अधिकार भी आपको पता है आर्टिकल चौदह से सोलह सत्रह अठारह जो भी हमारा समता का अधिकार है उसमें बोला गया है कि कोई भी मतलब राज्य जो है कि किसी भी नागरिक से धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं, मतलब और भी कुछ क्राइटेरिया है जिसमें धर्म भी एक क्राइटेरिया है। तो इसका मतलब क्या है ना कि हमारा जो मूल अधिकार है वो धर्म में भेदभाव नहीं कर रहा है। तो ये जो कि हमारा जो कि फंडा जो है कि पंथ निरपेक्ष स्वरूप को ही प्रदर्शित कर रहा है। और उसके बाद आप देखो आर्टिकल 25 से 27 में भी जो है कि धर्म की बात की गई है हमारे प्रियम्बल में। आर्टिकल 29 से 30 जो धार्मिक अल्पसंख्यक है उनमें भी बात की गई है उनको समान संरक्षण देने के लिए, है ना। तो इससे भी पता चलता है कि जो हमारा संविधान है वो जो है कि हमारा जो भारत राज्य है वो कैसा होगा, पंथ निरपेक्ष होगा। तो, तो वो हमारा चार नंबर भी सही है। अब देखते हैं थर्ड, थर्ड जो मूल कर्तव्य है आपका दिया गया है फंडामेंटल ड्यूटी। यहाँ पे कहीं भी जो है कि आप ग्यारह फंडामेंटल ड्यूटी पढ़ोगे, यहाँ पे कहीं भी ऐसा कुछ नहीं लिखा है जिससे ये समझ में आ जाए कि जो राज्य का स्वरूप बताए कि राज्य जो है कि हमारा पंथ निरपेक्ष है। यहाँ पे जो नागरिकों को ड्यूटी दिया गया है कि आप ये ये कर्तव्य करेंगे अपने राज्य के लिए, पर ऐसा कहीं नहीं लिखा कि राज्य का स्वरूप उससे पता चलेगा। तो फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है, ठीक है। तो तीन गलत हो जाएगा, तो हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन ए सही होगा, वन टू और फोर, ठीक है। यहाँ पर जो सही होगा वन टू फोर मूल कर्तव्य में जो कि ऐसा कहीं देखने को नहीं मिलता है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिफ्टी टू जो है कि हमारा अटॉर्नी जनरल से, अटॉर्नी जनरल के संबंध में बात करता है, जो कि आपका अगर आप देखोगे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल सेवेंटी सिक्स के तहत इनकी बात की गई है, ठीक है। तो देखते हैं पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल का पद भारत के संविधान द्वारा सृजित किया गया है। ओके, सेकंड कह रहा है महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल के निजी विधिक अभ्यास को निषिद्ध किया गया है। मतलब कहने का है कि जो वो मतलब कि अपना पर्सनल लॉ का प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, मतलब जब तक जॉब में तो, तो हैं ठीक है, उसके बाद जो कि अलग से अपना प्रैक्टिस नहीं कर सकते, प्राइवेट, प्राइवेट जो कि प्रैक्टिस नहीं कर सकते, ऐसा बोला है statement number two. Statement number three बोला है अटॉर्नी जनरल जो कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, मतलब कि जब तक राष्ट्रपति चाहे तब तक अटॉर्नी जनरल का जो कि कार्यकाल सुरक्षित रहता है, अगर वो चाहे तो वो हटा सकते हैं कभी भी, ठीक है। ये हमारा तीन स्टेटमेंट है, इसमें से पूछा आपको सही कथन चुनना है। ऑप्शन ए है केवल तीन, बी है केवल दो और तीन, सी है एक और तीन, डी है एक और दो। <clears throat> तो देखो ये जो अटॉर्नी जनरल है इसमें जो पहला स्टेटमेंट है ये सही है कि अटॉर्नी जनरल का पद जो कि हमारे संविधान द्वारा सृजित किया, आर्टिकल सेवेंटी सिक्स में जैसे भी हमने बात किया था। दूसरा इसमें जो कह रहा है कि अटॉर्नी जनरल को जो है कि कहीं भी मतलब वो प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं कर सकता लॉ की, ऐसा ये गलत है, ऐसा कहीं भी नहीं लिखा गया कि उसको जो कि वर्जित किया जाएगा, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है, उसे वर्जित नहीं किया गया है। थर्ड वाला देखो कि अटॉर्नी जनरल जो कि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत धारण करता है, ये भी सही है, तो हमारा पहला और तीसरा सही है, सेकंड वाला गलत है, तो इस आधार पर जो ऑप्शन सही होगा सी, ये सी सही हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब गलत है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। थोड़ा सा अटॉर्नी जनरल के बारे में और समझ लेते हैं। देखो जो अटॉर्नी जनरल होता है ना, वो केंद्र सरकार के रिकमेंड पे जो है कि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, ठीक है, केंद्र सरकार के सलाह पे। तो इसलिए कभी परंपरागत रूप से आप देखोगे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, जब भी जब भी जो कि हमारा केंद्र सरकार गिर जाती है या वो इस्तीफा दे देती है तो अटॉर्नी जनरल भी अपना त्याग पत्र उनके साथ ही देता है। ऐसा कोई लिखा हुआ नहीं है, ऐसा कोई मतलब विधि नहीं है, लेकिन एक परंपरा के तौर पे ये अभी तक चली आ रही है ऐसा, ठीक है। <clears throat> चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 53 हमारा है, राष्ट्रीय महिला आयोग के संबंध में बात कर रहा है। राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। स्टेटमेंट 1 है, यह महिला और बाल विकास मंत्रालय के तहत एक गैर सांविधिक निकाय है। ओके, सेकेंड है, कोई केवल कोई महिला ही राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हो सकती है। ओके, थर्ड है, यह महिलाओं के एक बृहद निकाय को प्रभावित करने वाले मुद्दों से संबंधित अभियोगों को वित्त पोषित कर सकता है, मतलब उसको वित्तीय सहायता भी या फाइनेंस भी कर सकता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही आपको सही चुनना है। ऑप्शन ए है केवल 1 और 2, बी है केवल 3, सी है केवल 2, डी है केवल 1 और 3। देखो यहाँ पे देखो जो ये बोला है पहला स्टेटमेंट कि ये गैर सांविधिक निकाय मतलब नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी, जबकि ये गलत है। अगर आपने जरा भी राष्ट्रीय महिला आयोग के संबंध में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा ये इसे जो कि एक एक्ट के तहत जो कि 1992 में गठित किया गया था, ठीक है। और तो इस इस आधार पर देखोगे ये जो बोला कि ये नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी है तो ये गलत है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है तो एक हमारा गलत हो गया। तो जहाँ जहाँ एक है उसको आप काट दो उस ऑप्शन को, तो हमारा ऑप्शन ए ऑप्शन डी कट गया, ठीक है। अब बचा क्या, बी और सी, मतलब कि दोनों नहीं सही होंगे, दोनों में से कोई एक सही होगा। देखो सेकंड स्टेटमेंट देखो, कह रहे केवल कोई महिला ही राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हो सकती है, केवल। ये थोड़ा सा आपको पढ़ के ही थोड़ा सा अटपटा लग रहा है कि ऐसा क्यों कि केवल महिला ही हो सकती है, पुरुष नहीं हो सकता, ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो भेदभाव एकदम साफ साफ दिख रहा है कि भेदभाव किया जा रहा है, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जो भी खासकर जो गवर्नमेंट की ऑफिस होते हैं, विभाग होते हैं, वहाँ पे ऐसा नहीं देखने को मिलेगा आपको। तो ये सेकंड वाला जो एक्सट्रीम वर्ड लग रहा है ये भी गलत है। सेकंड हमारा गलत अपने आप मेरा जो थर्ड वाला आंसर है, अगर हमको नहीं पता होता तो भी हमको पता है कि यहाँ यहाँ पे जो थ्री है वो सही है। तीसरा इस आधार पर हमारा जो सही होगा वो कौन सा स्टेटमेंट सही होगा, ऑप्शन ऑप्शन बी जो कि सही जाएगा, केवल थ्री। ये वाला गलत है, इसमें जो कि केवल महिला नहीं पुरुष भी जो कि अध्यक्ष हो सकते हैं। और पहला वाला भी है जो है कि ये नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं बल्कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलिए चलते हैं अपने फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 54, मूल अधिकार से संबंध विभिन्न प्रावधानों में प्रयुक्त राज्य की परिभाषा में निम्नलिखित में से किन्हें सम्मिलित किया जा सकता है। वन है सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक, दो सेकेंड है आपका विद्युत बोर्ड, थर्ड है जिला योजना बोर्ड। नीचे दिए कोड का सही प्रयोग करके प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। सही उत्तर आपको देना ऑप्शन ए है आपका एक और दो, बी है दो और तीन, सी है एक और तीन, डी है वन टू थ्री। तो यहाँ पे देखो जो ये सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक है, विद्युत बोर्ड है ना, जिला योजना बोर्ड है, ये सभी जो कि राज्य की परिभाषा में आते हैं आपके, ठीक है।
देखो आप सीधा सीधा ऐसे समझाओ। इसके अलावा आप देख लो आप एल आई सी जो होता है, डिस्कॉम है, वो सब मतलब ये विद्युत बोर्ड वाला डिस्कॉम, ये सब जो कि इसी में आते हैं। इसको आप ऐसे समझो, राज्य की परिभाषा में वे सभी विभाग, अंग या संस्था आएंगे जो कहीं ना कहीं राज्य से जुड़े हुए हैं, राज्य उनसे संबंध करता है डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होगा, आप देखोगे वो सभी किस में आ जाएंगे, जो हमारे मूल अधिकार में राज्य को परिभाषित किया गया उस राज्य की कैटेगरी में वो सभी आ जाएंगे, ठीक है। तो आप इससे आप ट्रिक को थोड़ा लगा के इससे समझ सकते हैं कि कौन कौन से राज्य के दायरे में आएंगे, कौन से नहीं, ठीक है। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन डी वन टू थ्री सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, फिफ्टी फाइव क्वेश्चन नंबर। भारत में संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? ये तो एकदम सीधा फैक्चुअल सवाल है, ठीक है। इस ये काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन भी है, खासकर यूपी पीसीएस वगैरह एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। तो इसका सही आंसर है एम एन रॉय, ठीक है। एम एन रॉय ही थे जिन्होंने सर्वप्रथम जो है कि संविधान सभा के विचार को प्रस्तुत किया था, उसके बाद कांग्रेस ने इसको अपनाया था, ठीक है। चलिए देखते हैं, फिफ्टी फाइव हो गया, फिफ्टी सिक्स नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिफ्टी सिक्स है। फिफ्टी सिक्स में पूछे, हाल ही में सुर्खियों में रहा साइटोकाइन स्टॉर्म संबंधित है। साइटोकाइन स्टॉर्म ये जो एक एक बायोलॉजिकल टर्म है, ठीक है, मेडिकल के फील्ड में इसको यूज किया जाता है। देखो ऑप्शन ए है प्रतिरक्षा कोशिकाओं के अत्यधिक निर्माण से, हीमोफिलिक रोगियों में अत्यधिक रक्तस्राव से, ग्लूकोज के अत्यधिक उत्पादन के कारण रक्त शर्करा में वृद्धि से, मतलब डायबिटीज में वृद्धि, डायबिटीज बढ़े ऐसा। डी है ऑक्सीजन स्तर में कमी के कारण हाइपॉक्सिक स्थिति उत्पन्न होने से। तो इसका जो फैक्चुअल देखो ये क्वेश्चन है, इसमें अगर आपको पता है तो आप कर पाएंगे, नहीं पता तो नहीं कुछ नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे एलिमिनेट करने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नहीं है, प्रतिरक्षा कोशिकाओं के अत्यधिक निर्माण से। दरअसल क्या होता है, जब भी हमारी बॉडी में कोई बैक्टीरिया या वायरस इंटर करता है तो उसको मारने के लिए जो कि हमारी बॉडी जो है कि प्रतिरक्षा सेल से जो एंटीजन सेल होते हैं उनसे जो है कि उसको मारने का काम करती है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, कुछ वायरस को नहीं मार पाती है तो उसको मारने के लिए और फोर्स से और ताकत लगाना पड़ता है उसको मारने के लिए। तो इसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा जो कि एंटीबॉडी का जो कि स्राव हो जाता है, जिससे क्या होता है हमारे शरीर के कुछ ऑर्गन जो इंटरनल ऑर्गन है उस पर प्रेशर पड़ता है और उनमें जो कि हीटअप बढ़ता है तो वो काम करना बंद कर देते हैं। कभी कभी ऐसी स्थिति में क्या होता है कि इन जो व्यक्ति होता है उसकी मृत्यु भी हो जाती है केवल इस वजह से, साइटोकाइन स्टॉर्म की वजह से। तो इस घट इस इस घटना को क्या बोलते हैं, साइटोकाइन स्टॉर्म, ठीक है। आइए चलते हैं अगला क्वेश्चन फिफ्टी सेवन की तरफ देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आर्टिकल थर्टीन के बारे में आपसे पूछ रहा है। इसी से उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय को न्यायिक पुनर्विलोकन न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति प्राप्त होती है। ओके, सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है अनुच्छेद तेरह न्यायिक पुनर्विलोकन से समस्त संवैधानिक संशोधन अधिनियमों को उन्मुक्ति प्रदान करता है। उन्मुक्ति मतलब कि वो उसके अधीन नहीं आते हैं ऐसा।
ठीक है, तो देखो कौन सा सही है इसमें से पूछा है आपको। ऑप्शन ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो, डी है न तो एक न तो दो। ठीक है, तो इसमें देखो पहला स्टेटमेंट जो है ना कि ये बात सही है कि आर्टिकल थर्टीन से ही जो कि सुप्रीम कोर्ट को और हाई कोर्ट को जुडिशरी रिव्यू करने का जो कि शक्ति प्राप्त होती है। आ, सुप्रीम कोर्ट को देखोगे तो आर्टिकल थर्टी टू की तो इसी के द्वारा जो कि आर्टिकल थर्टी टू में ये बात मेंशन है, जबकि हाई कोर्ट के लिए आर्टिकल टू टू सिक्स में मेंशन है। पर उसको ये जो पावर मिलता है वो आर्टिकल थर्टीन की तरह इन दोनों के वजह से इन दोनों को ये पावर मिलता है। और दूसरा देखो सेकंड स्टेटमेंट जो कहे कि आर्टिकल थर्टीन के तहत जो कि जुडिशियल रिव्यू जो कि संवैधानिक संशोधन जो किए जाते हैं वो इसके दायरे में नहीं आता। ऐसा नहीं है, जो संवैधानिक संशोधन है वो भी इसके दायरे में आएंगे। जो हमारा केशवानंद फेमस केस था, केशवानंद भारती केस, उसमें ये बोला गया कि आर्टिकल थर्टीन के अंतर्गत वे समस्त विधियाँ तथा संशोधित की गई भी विधियाँ जो हमारे मूल अधिकार के मूल ढांचे को आ, कम करने की कोशिश करे या ख़त्म करने की कोशिश करे, वो विधि या वो संशोधन स्वतः ही शून्य मानी जाएगी, ऐसा बोला गया है केशवानंद भारती केस में। ठीक है, तो इस आधार पर अगर आप देखो कि एक हमारा सही है, दो गलत है, ऑप्शन ए केवल एक सही हो जाएगा। ठीक है, चलते फटाफट से अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिफ्टी एट वाला हमारा क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्टेटमेंट वन है, एक संघ में संघीय और प्रांतीय सरकारों की शक्तियों को स्पष्ट रूप से सीमांकित किया जाता है। ठीक है, और फिर सेकेंड स्टेटमेंट कर रहा है भारत में संघ और राज्य सरकारों को सभी परिस्थितियों में स्वयं से संबंधित विषयों पर अनन्य अधिकार प्राप्त है। देखो यहाँ पे एक्सट्रीम वर्ड यूज हो रहा है, एक तो सभी परिस्थिति की बात कर रहा है, ऊपर से अनन्य अधिकार की बात कर रहा है। देख रहे हो, थोड़ा सा इन सब वर्ड पे हमको ध्यान देना होता है। थर्ड वाला स्टेटमेंट कह रहा है स्थानीय सरकारी निकायों को शक्तियों के हस्तांतरण ने भारत में संघवाद की भावना को कमज़ोर किया है। अगर मतलब कि यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर हमने रूरल जो हम लोग का है थर्ड थर्ड लेयर वाला जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट है, मतलब जो पंचायत है या फिर अर्बन वाला, तो वहाँ पे अगर हम पावर देते हैं तो क्या ये हमारे जो संघवाद की भावना उसको कमज़ोर करेगा? जी नहीं, ऐसा तो कहीं से भी नहीं लगता। आपको देख के समझ में आएगा कि ये वाला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जितना ज़्यादा डिसेंट्रलाइज होगा उतना ही ज़्यादा जो कि संघवाद की भावना बढ़ेगी। ठीक है, जितना ज़्यादा पावर का डिसेंट्रलाइज किया जाएगा उतना ज़्यादा संघवाद की भावना भारत में बढ़ेगी। तो ये तो ऑप्शन गलत है। तो देखो जहाँ जहाँ तीन है वो उसको गलत कर देते हैं हम लोग। ऑप्शन डी कट जाएगा, ऑप्शन बी कटेगा, बचा ए और सी। ए देखो ए और सी दोनों में एक है, मतलब एक वाला स्टेटमेंट हमारा सही है, इससे हम समझ सकते हैं। ठीक है, पहला स्टेटमेंट क्या करें, एक संघ में संघीय और प्रांतीय सरकारों की शक्तियों को स्पष्ट रूप से सीमांकित किया जाता है। ये बात सही है कि उनकी शक्तियों को जो कि सीमांकित किया जाता है, मतलब कुछ सीमित रखा जाता है, असीमित शक्तियाँ नहीं दी जाती हैं। सेकेंड स्टेटमेंट कह रहा है भारत में संघ और राज्य सरकारों को सभी परिस्थितियों में स्वयं से संबंधित सभी स्वयं से संबंधित विषयों पर अनन्य अधिकार प्राप्त है।
तो देखो ये देखो अनन्य अधिकार नहीं प्राप्त है, ठीक है, ये वाला स्टेटमेंट गलत है हमारा, ये वाला गलत है, ये वाला सही है। तो सभी परिस्थितियों में सभी विषयों पर जो कि राज्य सरकारों को जो कि अनन्य अधिकार नहीं प्राप्त है। कहीं कहीं जो कि आप देखो कि, कि राज्य सरकार पर जो कि संघ जो कि हावी हो जाती है जब इमरजेंसी वगैरह लग जाती है, है ना, तो उनके विषय पर जो कि संघ जो कि काम करने लगता है। तो इस हिसाब से देखो सेकंड गलत हो गया, तो हमारा जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी केवल एक, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था ये। 59 नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा से भारतीय संविधान द्वारा प्रत्याभूत मूल अधिकारों की विशेषताएं हैं? मूल अधिकार की कौन कौन सी विशेषताएं ये आपको बताना है। फंडामेंटल राइट की विशेषता के बारे में बात करें, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन लग रहा है। स्टेटमेंट वन कह रहा है ये असीमित और अलंघनीय है। ओके, सेकंड कह रहा है ये केवल राज्य की अनियंत्रित कार्रवाइयों के विरुद्ध उपलब्ध है। अच्छा, थर्ड बोला ये केवल उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय है। नीचे दिए गए गुट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए है केवल तीन, बी है एक और तीन, सी है एक और दो, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। देखो ये तो साफ साफ पता है हम लोग को फंडामेंटल राइट केवल जो कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ही जो इसको लागू कर सकता है, जो हमारे लोअर जुडिशरी वो नहीं कर सकते इसको, ठीक है। तो थर्ड वाला तो सही है, तो जहाँ जहाँ थर्ड उसको आप सही करो, ये सही हो सकता है, ये सही हो सकता है, बी और डी जो कि नहीं होगा इसका, और सी और डी नहीं होगा, यानी कि ए और बी में से कोई होगा। अब देखते हैं कि आ, मतलब कि हमारा जो सेकंड स्टेटमेंट है वो भी गलत है एक तरह से, अगर आप देखोगे ऑप्शन के हिसाब से, ये केवल राज्य की अनियंत्रित कार्रवाइयों के विरुद्ध उपलब्ध है। यहाँ पे बोला जो फंडामेंटल राइट होता है वो केवल राज्य के अनियंत्रित कार्रवाइयों के विरुद्ध उपलब्ध होता है, ऐसा नहीं है। ये कभी कभी जो कि इंडिविजुअल को भी रोकता है, इंडिविजुअल को भी सीमित करता है। जैसे आप देख लो कि अस्पृश्यता जो आर्टिकल सेवनटीन दिया गया है, यहाँ पे राज्य के अलावा राज्य के साथ साथ जो हमारा कोई व्यक्ति है उसको भी, भी रोक लगता है कि अगर वो अस्पृश्यता के थ्रू जो कि भेदभाव करता है, अस्पृश्यता को प्रमोट करता है, तो उस पर को उसको जो कि दंड देने का प्रावधान किया गया है। इसी तरह आप देखोगे आर्टिकल तेईस चौबीस जहाँ पे बलात् श्रम मतलब बलपूर्वक श्रम कराने का या फिर बाल बाल अपराध से संबंधित कोई चीज़ें हैं, तो वहाँ पे राज्य के साथ साथ निजी व्यक्ति को भी जो व्यक्ति है उस पर भी अंकित अंकुश लगता है कि आप ऐसा काम नहीं कर सकते, अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो व्यक्ति को भी पनिश किया जाएगा। तो इस हिसाब से आप देखोगे तो सेकेंड वाला भी गलत है और आपका ये थर्ड वाला सही है, ठीक है, क्योंकि ये ये तो हमने देखा गलत है, सेकंड वाला गलत, सेकंड वाला गलत है, थर्ड वाला सही है। पहला स्टेटमेंट का कि ये असीमित और अलंघनीय है, मूल अधिकार जो है कि किसी व्यक्ति का असीमित और अलंघनीय मतलब कि स्थायी है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। जो हमारा मूल अधिकार है वो असीमित नहीं है, कहीं ना कहीं आप देखो रेस्ट्रिक्शन लगा हुआ है। जैसे आर्टिकल नाइनटीन देख लो, वाक वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो दी गई है, तो ऐसा नहीं कि आप कुछ भी कहीं भी कुछ भी करके बोल के चले जाए, ऐसा नहीं है ना। आपको कहीं ना कहीं रोका गया है, टोका गया, जैसे आपको हड़ताल करने का स्वतंत्रता नहीं है, वहाँ पर रोक टोक लगाया गया। तो इसलिए आप देखो कि तो ये जो बोला असीमित और उल्लंघनीय, ये गलत है, आपको ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, गलत है, सही नहीं, ये गलत है। पहला स्टेटमेंट जो कि गलत है, पहला वाला गलत है, ठीक है, और दूसरा वाला गलत है, और केवल तीसरा वाला सही है। तो यहाँ पे देखो जो ऑप्शन ए है वो सही हो जाएगा हमारा। चलते हैं फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी।
सिक्सटी वन कर रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्टेटमेंट वन है India International Exchange Limited I N X Bharat का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय एक्सचेंज है। ओके, यह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की सहायक कंपनी है। देखो ये तो सही है कि जो I N X India I N X है ये भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय एक्सचेंज है जो कि गिफ्ट सिटी में गुजरात, जो आपका है Gujarat international finance tech city, वहाँ पे इसको स्थित किया गया, किया गया है। और यह सेकेंड स्टेटमेंट जो बोला ये एन एस सी की सहायक कंपनी गलत है, ये एन एस सी की नहीं बी एस ई की बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की सहायक कंपनी है। तो इसका ऑप्शन जो सही होगा ऑप्शन ए केवल एक सही हो जाएगा। ठीक है, सिक्सटी वन, सिक्सटी वन बोल रहा है देखो कुछ मंगल मिशन दिया गया है और देश दिया गया है, आपको बताना है ये मिशन कौन से देश द्वारा किया गया है और उसके सामने देश है। पहला है तियानवेन वन जापान द्वारा, इनसाइट अमेरिका द्वारा, मार्स एक्सप्रेस यूरोपीय यूरोपीय स्पेस एजेंसी द्वारा। तो देखो जो यहाँ पे <clears throat> अगर आप देखोगे मार्स एक्सप्रेस और इनसाइट ये दोनों सही है, टू थ्री, तो जहाँ टू थ्री सही है वहाँ पे आप देख लो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये दोनों नहीं होंगे। तियानवेन वन जो है कि ये चाइना का है, ठीक है, चीन जो कि 2021 में जो कि अपना मार्स मिशन लॉन्च करने जा रहा है, तो ये उसकी बात कर रहा है। तो एक हमारा जो कि ऑप्शन एक गलत है तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा इसमें, टू और थ्री केवल। ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है। <clears throat>